आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। CVC की बात करेंगे, Central Vigilance Commission, non constitutional bodies देख रहे हैं। इसके बाद हम आपका फेवरेट सीबीआई की बात करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है, हालांकि चाहता था मैं CVC सीबीआई को एक साथ ही कर सकता था, बट मुझे लगता है कि अलग अलग थोड़ा बेटर रहेगा। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। CVC क्या है? Central Vigilance Commission. Corruption हो रहा है सरकार में, करप्शन हो रहा है, CVC के पास चले जाओ। CVC इंक्वायरी करेगी और उसके बाद अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। समझ रहे हैं? 1964 में एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन से इसको बनाया गया। बताओ बेटा, एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन क्या होता है? पिछले पांच लेक्चर से मैं चिल्ला रहा हूं गला फाड़ फाड़ के, अब आपकी बारी है। एग्जीक्यूटिव रेजोल्यूशन बताओ, स्टैट्यूटरी बॉडीज बताओ, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज बताओ। बताओ कॉन्स्टिट्यूशनल्स और नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल। नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल में ही स्टैट्यूटरी और एग्जीक्यूटिव आ जाएगा। चलो कमेंट बॉक्स में बताओ, ठीक है। संथानम कमेटी ने इसको रिकमेंड किया था, ठीक है, इसीलिए इसको 1964 में बनाया, बता, बनाया गया। संथानम कमेटी ने सीबीआई को भी रिकमेंड किया था, ठीक है। उसके बाद जैसा कि मैंने बताया, नाइदर कॉन्स्टिट्यूशनल नॉर स्टैट्यूटरी, लेकिन 2003 में CVC के लिए एक एक्ट पारित हुआ जिससे इसको स्टैट्यूटरी बॉडी बना दिया गया। समझ रहे हैं? अब ऐसा है कि CVC की बात करें तो एक मिनट, एक मिनट जरा, हाँ, CVC की बात करें, इसका कॉम्पोजिशन क्या है? सिंपल, एक हेड होगा जिसको हम कमिश्नर कहते हैं। CVC में ये कमीशन है, जाहिर सी बात है, कमीशन क्या मामले में देखती है, उसके बाद रिपोर्ट सौंपती है, यही होता है कमीशन का काम। तो CVC क्या करती है, करप्शन हुआ, ठीक है, इनके पास मामला आया तो सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर चेयरपर्सन होता है और दो से ज्यादा विजिलेंस कमिश्नर नहीं होते हैं। समझ रहे, एक चेयरपर्सन और उसके बाद दो और कमिश्नर्स। समझ गए? कौन इनको अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट। लेकिन प्रेसिडेंट कैसे अपॉइंट करेगा, याद रखिएगा, जब भी कमीशन के मेंबर्स की अपॉइंटमेंट होती है उसको अपॉइंट प्रेसिडेंट करेगा, लेकिन अपॉइंटमेंट के लिए भी एक कमेटी बनाई जाती है जो कि प्रेसिडेंट को एडवाइस करता है। तो यहां पे भी थ्री मेंबर कमेटी होती है। नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज में आपने देखा कि क्या होता है, मेंबर्स को राष्ट्रपति अपॉइंट करता है, लेकिन राष्ट्रपति को रिकमेंड कौन करेगा? एक और कमेटी। तो अगर CVC के लिए बात करें तो तीन मेंबर की कमेटी होती है जिसमें प्रधानमंत्री हेड होते हैं। प्रधानमंत्री नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज की जितनी कमिटीज होती हैं अपॉइंटमेंट के लिए जो बनाई जाती हैं, उनके हेड प्राइम मिनिस्टर होते हैं, याद रखिएगा। होम मिनिस्टर CVC की बात है तो होम मिनिस्टर दू, अ, मतलब दूसरे मेंबर्स और लीडर ऑफ ऑपोजिशन। तो तीन मेंबर की कमेटी में हेड कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर, फिर होम मिनिस्टर, फिर लीडर ऑफ ऑपोजिशन। टेन्योर क्या है? छह, छह, या तो चार साल का इनका टेन्योर होता है जो चेयरपर्सन होते हैं, या फिर पैंसठ साल, जो भी पहले आ जाए। प्रेसिडेंट हटा सकता है बिल्कुल, कब?
अगर वो इंसॉल्वेंट है, अगर उसको कॉन्विक्ट किया गया है, अगर ऑफिस के अलावा कहीं और से पैसा कमा रहा है, वो किसी और ऑफिस में काम कर रहा है, अगर मेंटली स्टेबल नहीं है, समझ गए, या उसका कहीं और फाइनेंशियली इंटरेस्ट है, ये ये आपके प्रोविजंस होते हैं। नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज के प्रोविजन जो है ना वो याद रख लीजिए और हर जगह कट कॉपी पेस्ट कर दीजिए। प्रेसिडेंट क्या रिमूव करेगा, ये पांच कैसे रिमूव करेगा, ये पांच जो हैं, पांच जो पॉइंट्स हैं ये आप याद रख लीजिए और हर नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में यही कट कॉपी पेस्ट कर दीजिए। रिमूवल ऑफ चेयरपर्सन सेम, बिल्कुल ये पांच पॉइंट्स हर जगह आपको मिलेंगे, बता रहा हूं ना मैं। फिर दोस्तों कॉम्पोजिशन क्या है, देखिए कॉम्पोजिशन की बात करें सबसे पहले तो कॉम्पोजिशन तो हम देख ही चुके हैं। सैलरी की बात करें तो सैलरी जो चेयरमैन की सैलरी होती है, जो विजिलेंस कमिश्नर की सैलरी होती है, जितना यूपीएससी के चेयरमैन को मिलता है उतना इनको मिलता है, ठीक है। तो जो यूपीएससी के चेयरमैन को मिलेगा, जो फैसिलिटीज यूपीएससी के चेयरमैन को मिलेगी वो विजिलेंस कमिश्नर को मिलती है, समझ गए। इनका खुद का सेक्रेटेरिएट होता है, खुद के टेक्निकल एग्जामिनर्स होते हैं, खुद का विंग होता है इनका, ठीक है। तो ये चीज है। फंक्शन क्या है, कहीं पे भी करप्शन होगा, सरकार में अगर करप्शन हुआ, 1988 प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के हिसाब से लोग कार्रवाई करेंगे, समझ गए। कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय अगर करप्शन करेगा तो ये लोग इनके ऊपर जब मामला, इनके पास जब मामला आएगा तो ये लोग इन्वेस्टिगेट करेंगे, इंक्वायरी करेंगे, समझ रहे हैं। बाकायदा इनके पास ताकत होती है कि इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं, समझ गए। तो बेसिकली करप्शन को देखती है। अब 2011 में एक विसल ब्लोअर एक्ट आया। विसल ब्लोअर एक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट था, ठीक है। इसने क्या किए, ये जो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट, इसमें बेसिकली अमेंडमेंट किया, समझ रहे हैं, इसमें चेंजेस किया। अब इसमें चेंजेस क्या थे दोस्तों, देखो चेंजेस ये थे, अगर चेंजेस की बात करें विसल ब्लोअर एक्ट की, सबसे पहले तो क्या है कि यहां सरकार के अधीन है ये, ठीक है। CVC की बात करें तो एक तरीके से सरकार के अधीन है, सरकार को ही रिपोर्ट सौंपेगी है, ठीक है, पार्लियामेंट। तो कहने का मतलब यह है, कई बार ऐसा होता है कि लोग बच जाते हैं, ऐसा नहीं होगा। विसल ब्लोअर एक्ट 2011 ये कहता है अगर सरकार में इर्रेगुलरिटीज हैं, लोग अगर मतलब सरकारी जो नुमाइंदे हैं वो करप्शन कर रहे हैं, उसको रिपोर्ट करो, सीधा कमिश्नर के पास जाओ। ऐसे लोगों को इस, इसमें इंकरेज किया जा रहा है जो लोग इन करप्शन को उजागर करेंगे। जैसे मान लीजिए कि मेरे साथ कुछ हुआ, ठीक है, सरकारी, किसी सरकारी नुमाइंदे ने मुझसे रिश्वत ली, तो मैं CVC के पास जा सकता हूं, बिल्कुल जा सकता हूं, यह विसल ब्लोअर एक्ट में है। लेकिन अगर मैंने झूठी कंप्लेंट की तो तीस हजार जुर्माना और दो साल तक की जेल भी हो सकती है, क्योंकि टाइम बड़ा प्रीशियस होता है इन सारी कमीशंस का, आप समझ गए। तो विसल ब्लोअर एक्ट 2011 बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें कुछ चेंजेस किए गए, समझ गए। उसके बाद जो रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, जो भी CVC के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए जाते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट कंसल्ट करती है।
रूल्स एंड रेगुलेशन जब CVC के लिए बनाए जाते हैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट जब बनाती है तो वो CVC से कंसल्ट करती है। समझ गए? कहीं पे भी करप्शन होगा, कोई इलीगल ट्रांजैक्शन हुआ, तो prevention of money laundering act जो है, लोकपाल लोकायुक्त एक्ट के तहत ये जो कमीशन है वो काम करती है। समझ गए? और जैसा कि मैंने बताया कि ए बी सी डी कोई भी सरकारी नुमाइंदा हो, अगर करप्शन किया उसने और इनके पास वो मामला आ गया तो वो गया काम से। वर्किंग की बात करें दोस्तों, हेडक्वार्टर दिल्ली में है, लेकिन जो जो CVC का हेडक्वार्टर है वो दिल्ली में है, लेकिन इनके पास पूरी ताकत है, अपने प्रोसीजर जो है वो खुद बनाती है। ये मैंने बताया ना कि CVC से कंसल्ट करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, तो अल्टीमेटली यहां चलती CVC की ही है। और पावर इनके पास जो एक सिविल कोर्ट के पास होती है ना, ठीक है, वो इनके पास ताकत है। जैसे सिविल कोर्ट में मुकदमा चलता है, मैंने बताया था ना जब कोर्ट की बात की थी, दो कोर्ट होते हैं, सिविल कोर्ट और क्रिमिनल कोर्ट। तो सिविल कोर्ट में जो जिस तरीके के पावर सिविल कोर्ट के पास होती है उतनी ताकत इस कमीशन को होती है। और इनका कैरेक्टर जुडिशियल होता है, न्यायिक होता है, फैसला दे सकता है। उसके बाद जो भी इंक्वायरी होती है, जो भी इंक्वायरी होती है, फिर ये रिपोर्ट बनाई जाती है और फिर सेंट्रल गवर्नमेंट को ये एडवाइस करते हैं कि आगे का जो एक्शन है वो आप लें करप्ट ऑफिशियल्स पे। समझ रहे हैं? और CVC की जो एनुअल परफॉर्मेंस है, ठीक है, वो प्रेसिडेंट को दी जाती है। प्रेसिडेंट को देते हैं लोग अपनी एनुअल परफॉर्मेंस, और प्रेसिडेंट जो है ये पार्लियामेंट में इस रिपोर्ट को रखता है। तो this was all about CVC. आप हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करें, तुरंत आपको यहां पे pdf मिल जाएगी। कुछ नहीं पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.